दोस्तों, यदि आपका बैंक अकाउंट indian bank में है तो आप लोग आधार कार्ड के माध्यम से यूपीआई रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और upi pin बना सकते हैं। जैसे कि आप लोग गूगल पे, फ़ोन पे, अमेजॉन पे, पेटीएम या कोई भी यूपीआई ऐप इस्तेमाल करते हैं तो upi pin बनाने के लिए atm card की ज़रूरत पड़ती है। लेकिन यदि आपका बैंक अकाउंट indian bank में है तो आप लोग आधार कार्ड के माध्यम से ही upi pin बना सकते हैं और यूपीआई का यूज कर सकते हैं। चलिए आपको हम डिटेल में दिखाते हैं। दोस्तों, आप गूगल प्ले स्टोर खोल करके सर्च करेंगे भीम तो आपको ये ऐप नज़र आएगा भीम। आप इसे इंस्टॉल कर लीजिए। हमने इंस्टॉल कर लिया है, चलिए ओपन कर लेते हैं यहाँ से। अब आपको इस तरीका से ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप लैंग्वेज सेलेक्ट कर लीजिए, जो भी लैंग्वेज में आप इसे यूज करना चाहते हैं। चलिए हम यहाँ पर इंग्लिश सेलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ से आपको अलाउ कर देना है, अलाउ कर दीजिए। अब यहाँ पर यदि आप अपने मोबाइल में दो सिम यूज करते हैं तो यहाँ पर दो सिम नज़र आएगा। फिलहाल हम अपने मोबाइल में एक ही सिम यूज करते हैं तो यहाँ पर देखिए सिम सेलेक्ट करने के लिए आ गया है। और जो भी मोबाइल नंबर से आप भीम यूपीआई ऐप को रजिस्टर्ड करना चाहते हैं आप यहाँ से वह सिम को सेलेक्ट कर लेंगे। चलिए हम यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं इसको। अब यहाँ पर आपके मोबाइल नंबर को वेरीफाई किया जाएगा। तो मोबाइल नंबर वेरीफाई होने के लिए आपके मोबाइल में बैलेंस होना ज़रूरी है या फिर एसएमएस पैक होना ज़रूरी है। अब यहाँ पर देखिए वेरीफाई हो चुका है। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए आ गया है रजिस्टर न्यू पासकोड। तो जो भी आप यहाँ पर पासकोड रखना चाहते हैं आप यहाँ पे चार अक्षर का पासकोड बना लेंगे। जब भी आप भीम यूपीआई ऐप को ओपन करेंगे तो आपको पासकोड का ज़रूरत पड़ेगा। इसके बाद नीचे में री इंटर पासकोड, तो जो भी आपने ऊपर में फिलअप किया नीचे भी आपको फिलअप कर देना है। इसके बाद आप इस पर क्लिक कर लीजिए। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए बैंक अकाउंट लिंक करने के लिए आ गया है, तो आप यहाँ पर indian bank को सेलेक्ट कर लीजिए। आप यहाँ पर सर्च ऑब्लिक सेलेक्ट बैंक पर क्लिक करके indian bank सर्च भी कर सकते हैं। चलिए हम यहाँ पर indian bank सर्च कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए indian bank आ चुका है, आप इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपका बैंक अकाउंट लिंक किया जा रहा है, थोड़ा सा यहाँ पर वेट करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए आपका बैंक अकाउंट आ जाएगा। आप यहाँ पर बैंक अकाउंट पर क्लिक कर लेंगे। इसके बाद आप यस पे क्लिक कर लीजिए। अब दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं Indian bank account Bhim UPI app के साथ लिंक हो चुका है। और यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है four digit UPI pin set, यानी कि हमारा upi pin set किया हुआ है। यदि आपका upi pin set नहीं है तो आपको इस तरीका से शो करता है upi pin not set. इसके बाद आप यहाँ पर बैंक अकाउंट पर क्लिक कर लेंगे। यदि आप पहले से कोई भी यूपीआई ऐप इस्तेमाल करते हैं जैसे कि गूगल पे, फ़ोन पे, अमेजॉन पे, पेटीएम या कोई भी बैंक का यूपीआई ऐप इस्तेमाल करते हैं और उसमें यदि आपने upi pin set करके रखा है तो आपको यहाँ पर upi pin set करने का ऑप्शन शो नहीं करता है। लेकिन यदि आप पहले से कोई भी यूपीआई ऐप इस्तेमाल नहीं करते हैं और ना ही आपने upi pin set करके रखा है तो फिर आपको इस तरीका से शो करेगा सेट upi pin. तो आप यहाँ पर सेट upi pin पर क्लिक करके upi pin set कर सकते हैं। चलिए हम यहाँ पर फॉरगेट upi pin पर क्लिक करते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं upi pin set करने के लिए आ गया है और यहाँ पर upi pin set करने के लिए दो ऑप्शन दिया हुआ है। सबसे पहला यहाँ पर है डेबिट कार्ड, इसके बाद नीचे में है आधार नंबर। चूँकि हमें आधार नंबर के माध्यम से upi pin set करना है, upi pin बनाना है, तो हम यहाँ पर आधार नंबर पर क्लिक कर लेते हैं। अब यहाँ पर देखिए बताया जा रहा है कि आधार नंबर के माध्यम से upi pin set करने के लिए, upi pin बनाने के लिए आपके बैंक अकाउंट के साथ आधार कार्ड लिंक होना ज़रूरी है। इसके अलावा आपके बैंक अकाउंट के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक है वही मोबाइल नंबर आपके आधार कार्ड के साथ भी लिंक होना ज़रूरी है, यानी कि दोनों में सेम मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए। यदि आपके बैंक अकाउंट में दूसरा मोबाइल नंबर लिंक है और आपके आधार कार्ड के साथ दूसरा मोबाइल नंबर लिंक है तो फिर आप यहाँ पर upi pin set नहीं कर सकते हैं। चलिए इसके बाद आप यहाँ पर प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप यहाँ से एक्सेप्ट पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर आप अपने आधार नंबर का शुरू का छः अक्षर यहाँ पर फिलअप करेंगे। चलिए फिलअप कर लेते हैं। अब यहाँ पर जैसे ही आप आधार नंबर फिलअप करेंगे, आपके आधार नंबर के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक है उस पर ओटीपी आएगा और यह ओटीपी यहाँ पर ऑटोमेटिक फिलअप हो जाता है। यदि ओटीपी ऑटोमेटिक फिलअप नहीं होता है तो फिर आप यहाँ पर ओटीपी को फिलअप कर लीजिए। चलिए ओटीपी फिलअप कर लेते हैं। यहाँ पर ओटीपी को फिलअप करने के बाद आप इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए आ गया enter six digit bank OTP. अब आपके बैंक के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक है उस पर ओटीपी आया होगा, तो आप यहाँ पर ओटीपी को फिलअप करेंगे। चलिए ओटीपी फिलअप कर लेते हैं। यहाँ पर ओटीपी को फिलअप करने के बाद आप इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए आ गया set four digit UPI pin. तो जो भी आप upi pin रखना चाहते हैं यहाँ पे चार अक्षर का upi pin बना लेंगे। आप यहाँ पर ध्यानपूर्वक upi pin बनाएंगे क्योंकि आप इसी upi pin के माध्यम से कोई भी पेमेंट कर पाएंगे। चलिए हम यहाँ पर upi pin set कर लेते हैं। यहाँ पर upi pin टाइप करने के बाद इस पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए आ गया confirm four digit UPI pin. तो जो भी आपने upi pin बनाया है फिर से आपको यहाँ पर टाइप कर लेना है। यहाँ पर upi pin टाइप करने के बाद आप इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देख सकते हैं UPI pin reset done successfully, यानी कि upi pin set हो चुका है। अब दोस्तों आपका upi pin set हो चुका है। अब आप लोग यूपीआई का यूज कर सकते हैं। आपने जो यहाँ पर upi pin बनाया है, आप लोग इसी upi pin के माध्यम से कोई भी यूपीआई ऐप इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कि गूगल पे, फ़ोन पे, अमेजॉन पे, पेटीएम या कोई भी यूपीआई ऐप इस्तेमाल कर पाएंगे। अब आप लोग यहाँ पर सेंड पर क्लिक करके किसी को भी यूपीआई के माध्यम से पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इसके अलावा स्कैन पर क्लिक करके कोई भी क्यूआर कोड को स्कैन करके पेमेंट कर सकते हैं। मैंने आपको डिटेल में बता दिया है।